कैसी है डाक घर मासिक आई योजना? कैसे पहुचाती है निवेशकों को लाब? जानिए कैसे करें योजना में निवेश? डाक घर मासिक आई योजना भरत सरकार द्वारा समर्थित एक स्मॉल सेविंग स्कीम है. ये योजना निवेशकों को हर महीने एक निर्धारित राशी प्राप्त करने की सुविधा देती है निवेश के बाद पोस्ट ओफिस ब्याज दर के हिसाब से निवेशक को हर महीने पेमिंट करती है Post Office मासिक आय योजना एक ऐसी योजना है जिसमें निवेशक एक निष्चित राशी का निवेश करता है और हर महीने एक निष्चित ब्याज का भुगतान पाता है चलिए हम आपको Post Office की मासिक निवेश योजना के बारे में बताते हैं अगर आप डाक घर में मासिक आय योजना का खाता खोलते हैं तो आपको पहले पांच वर्ष में कोई धनराशी निकालने की अनुमती नहीं होगी अगर आप दूसरे शहर में शिफ्ट होना चाहते हैं तो P.O.M.I.S. खाते का ट्रांसफर आप उस शहर के डाक घर में कर सकते हैं बच्चे के नाम पर P.O.M.I.S. माइनर खाता खोला जा सकता है पोस्ट ओफिस मंतली इंकम स्कीम में हिस्सा लेने के लिए नाबालिक की उम्र कम से कम 10 साल होनी चाहिए 18 साल की उम्र के बाद माइनर धनराशी निकाल सकेगा अगर आप लॉकिन पिरियट समाप्त होने से पहले अपना निवेश कोश वापस लेते हैं तो आपको फाइन भरना होता है इस योजना से मिलने वाली ब्याज राशी टीडियस के अधीन नहीं है लेकिन योजना से होने वाली कमाई टैक्स के अधीन आती है क्या है पातरता? खाता धारक भरत का निवासी यानि नागरिक होना चाहिए 18 वर्ष से अधिक आयू का कोई भी भारतीय नागरिक खातक खोल सकता है आप 10 वर्ष या उससे अधिक आयू के नाबालिक का भी खातक खोल सकते हैं 18 वर्ष की आयू के बाद बच्चा फंड का इस्तेमाल कर सकेगा डाक घर मासिक आय योजना पर ब्याजदरें 6.7 प्रतिशत प्रतिवर्ष हैं ये ब्याजदर हर महीने मिलती है इसी योजना में नियूनतम जमा राशी 1000 रुपए है सिंगल खाते में अधिक्तम निवेश सीमा 4.5 लाक रुपए है और संयुक्त खाते में 9 लाक रुपए का अधिक्तम निवेश किया जा सकता है पोस्ट आफिस मासिक योजना एक ऐसी योजना है जिसमें निवेशक एक निश्चित राशी का निवेश करता है और हर महीने एक निश्चित ब्याज का भुक्तान करता है क्या है स्कीम की शर्तें? इस अकाउंट को खुलवाने की एक शर्त ये है कि आप एक साल से पहले अपनी जमाराशी निकाल नहीं सकते वही अगर मेचौरिटी पीरियट पूरा होने से पहले यानि तीन से पाँच साल के बीच निकालते हैं तो वो मूल धन में से एक फीसदी की राशी काट कर वापस कर दी जाएगी वही maturity period पूरा होने पर पैसे निकालते हैं तो स्कीम के सारे लाभ मिलेंगे Post Office के साथ एक और अच्छी बात ये है कि इसे सबसे सुरक्षित निवेश माध्यमों में से एक माना जाता है लिहाजा बहुत सारे लोग इस पर भरोसा करते हैं तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए धन्यवाद National Desk News Life बिहार